Recently मैं YouTube shorts देख रहा था और YouTube मुझे ये वाला शॉर्ट रिकमेंड करता है और इस शॉर्ट के ऊपर 3 लाख से ज्यादा लाइक्स और 32,000 कमेंट्स थे। सो I was shocked कि ये एक नॉर्मल शॉर्ट है तो इसके ऊपर इतने ज्यादा लाइक और कमेंट्स क्यों हैं। लेकिन जब मैंने इस यूट्यूबर का चैनल चेक किया, I was literally shocked. तुम क्लियरली देख सकते हो कि इस भाई ने चैनल ओपन किया है 8 अगस्त 2023 को और सिर्फ 4 महीने के अंदर इसके चैनल पे 5 लाख सब्सक्राइबर और 135 मिलियन व्यूज आए हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये चैनल मोनेटाइज्ड है, लेकिन सवाल है कि कैसे, how did he did this. तो इस चीज को जानने के लिए मैंने इस चैनल को अच्छे से एनालाइज करना शुरू कर दिया। So after analysing his YouTube channel मुझे 3 रीजंस मिले हैं और तीसरा वाला रीजन तुम्हें एब्सोल्युटली खुश कर देगा।
The average person blinks about 15 to 20 times per minute, which adds to around 1,200 times per hour. When you talk, you don't hear your real voice. That's why you find it weird to listen to your own voice recordings. You are probably in the background of hundreds of people's photos. Right at this moment, you are the youngest you will ever be.
The first reason जिसके कारण ऑडियंस इसकी वीडियो पे इतनी ज़्यादा हुक हो रही है, that is the background video, the subtitle and the AI voice. ये 3 चीज़ें इसकी वीडियो में जान डाल देती हैं, जिसके बाद ऑडियंस इसकी वीडियोस को पूरा देखना पसंद करती हैं। Now the second reason, ये चैनल इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। इसका मतलब कि इसके पास जो ऑडियंस है वो ग्लोबल लैंग्वेज वाली ऑडियंस है और ये भी एक रीजन हो सकता है इसके चैनल पे इतने ज्यादा सब्सक्राइबर होने का। But here is the twist, हम तो इंडिया में रहते हैं तो हमारे पास ऑडियंस की कमी बिल्कुल भी नहीं होगी। Now the last reason, ये रीजन तो नहीं है लेकिन इसे सुनने के बाद तुम जरूर खुश होगे। अब तक इंडिया में सिर्फ एक ही ऐसा चैनल है जो कि इस नीश को फॉलो कर रहा है, जो कि मेरा है। इसका मतलब कि इस नीश में अभी जीरो लेवल का कॉम्पिटिशन है एंड अगर तुम एक न्यू चैनल क्रिएट करते हो और आज से ही स्टार्ट करते हो तो तुम्हारा चैनल 100 into 10 times जल्दी ग्रो होगा। तो चलो यार, मैं तुम्हें बताता हूँ कि कैसे इन वीडियोस को AI की मदद से 15 मिनट के अंदर बनाया जाता है। All you need to do, just follow this pattern. Step 1, create a new YouTube channel. और तुम्हें अपने चैनल का नाम ऐसा रखना है जो कि पूरे यूट्यूब में ना हो, जिसके लिए तुम मदद ले सकते हो चैट जीपीटी की। सिंपली चैट जीपीटी पे जाके तुम अपने चैनल के लिए एक यूनिक नाम मांग लेना, जिसके बाद ये तुम्हें चैनल्स की लिस्ट दे देगा एंड तुम अपना चैनल का नाम सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया है एंड मैंने अपने चैनल का नाम क्विक क्विस्ट टीवी रखा है। चैनल के बैनर और लोगो के लिए तुम सिंपली कैनवा में जाके टेम्पलेट वाले ऑप्शन में चले जाना, जिसके बाद तुम बैनर और लोगो को कस्टमाइज कर पाओगे एंड सिंपली यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। अब हमारा चैनल बन चुका है। अब बारी आती है वीडियोस को बनाने की। स्टेप 2, बैकग्राउंड वीडियोस को कहां से लाएं। बैकग्राउंड वीडियोस के लिए तुम्हें जाना है इंस्टाग्राम पे और इंस्टाग्राम पे सर्च बार में तुम्हें सर्च करना है ASMR satisfaction videos और यहाँ पे तुम्हें बहुत सारे पेजेस मिल जाएंगे जहां पे तुम इन वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो। एंड that's it, तुम्हारा step 2 complete. Now the third step, content and voice over. Content के भी दो तरीके हैं, first is the ChatGPT and second is Pinterest. सबसे पहले पिंटरेस्ट पे आते हैं। तुम्हें पिंटरेस्ट के ऊपर जाकर सर्च करना है funny short stories in Hindi and यहाँ पे ये तुम्हें कुछ स्टोरीज दे देगा और तुम्हें जो भी स्टोरी अच्छी लगती है उस स्टोरी का पेज सिंपली डाउनलोड कर लेना। जैसे कि मैंने ये वाला पेज डाउनलोड किया है। अब तुम्हें जाना है इमेज टेक्स्ट आईओ पे। ये एक वेबसाइट है जो तुम्हारे इमेज के वर्ड्स को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगी। सिंपली तुम्हें अपने डाउनलोडेड वाले पेज को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद तुम्हें थोड़ी देर वेट करना है, जिसके बाद ये उन वर्ड्स को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगी और तुम्हें उस टेक्स्ट को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद तुम्हें जाना है 11 लैब्स में। ये वेबसाइट तुम्हारे टेक्स्ट को वॉइस ओवर में कन्वर्ट कर देगी। इस वेबसाइट पे तुम सिंपली अपने गूगल अकाउंट को लॉग इन कर लेना। उसके बाद तुम्हारे सामने ये वाला पेज आ जाएगा एंड यहाँ पे तुम अपने टेक्स्ट को डाल देना और थोड़ा बहुत कुछ खुद से एडिट करना चाहते हो तो कर लेना एंड जनरेट पे क्लिक कर लेना, जिसके बाद ये तुम्हारे वॉइस ओवर को जनरेट कर देगा एंड तुम सिंपली उसे डाउनलोड कर लेना एंड that's it. ये था पहला तरीका। अब दूसरा तरीका है जो कि चैट जीपीटी वाला है। तुम्हें चैट जीपीटी के ऊपर जाना है और इस चैट जीपीटी से तुम्हें रैंडम फैक्ट्स के बारे में पूछना है। जैसे कि मैंने पूछा है, मैंने इससे पूछा है कि random facts that we do when we are child, write this in simple and easy Hindi language. और ये तुम्हें सिंपल और इजी हिंदी लैंग्वेज में फैक्ट निकाल कर दे देगा। और इससे तुम और भी चीजें पूछ सकते हो, जैसे कि random facts about dogs, random and weird fact about cats, या ऐसे फैक्ट जो हमारी जान बचा सकते हैं। तुम्हारे पास कंटेंट की बहुत लिमिट होगी। अब इसने हमें कुछ फैक्ट दिए हैं और जो भी मुझे फैक्ट अच्छा लगेगा मैं उसे कॉपी कर लूंगा और 11 लैब्स में जाकर इसे कॉपी कर लूंगा और अपने वॉइस ओवर को जनरेट कर लूंगा and that's it. Step 3 complete. Now this step 4, that is subtitle. अपनी वीडियोस के अंदर सबटाइटल कैसे लाएं? देखो, वीडियोस के अंदर सबटाइटल डालने का तरीके भी दो हैं और मैं तुम्हें दोनों ही बताऊंगा। सबसे पहले तो तुम्हें अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में जाना है। जैसे कि मैं काइनमास्टर यूज कर रहा हूं तो मैं काइनमास्टर में जाऊंगा। सबसे पहले तो मैं ब्लैक डॉक्यूमेंट ले लेता हूं एंड ये रहा मेरा वॉइस ओवर जिसे मैंने 11 लैब से डाउनलोड किया है और इस ब्लैक डॉक्यूमेंट को मैं ग्रीन कर दूंगा एंड वीडियो को लो क्वालिटी के ऊपर सेव कर दूंगा। अब जाऊंगा मैं वीडियो में। ये AI मेरी वीडियो के ऊपर सबटाइटल ऑटोमेटिकली डाल देगा, बट यहाँ पे प्रॉब्लम है कि यहाँ पे इसका वाटरमार्क लगता है, बट उसका भी एक सोल्यूशन है। सबसे पहले तो मैं क्रिएट प्रोजेक्ट करूंगा एंड अपनी वीडियो को यहाँ पे लेके आऊंगा। उसके बाद मैं जाऊंगा सबटाइटल वाले ऑप्शन पे एंड सबटाइटल वाले ऑप्शन पे जाने के बाद मैं यहाँ पे जनरेट सबटाइटल कर दूंगा। मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक हाईलाइट भी क्लिक कर लूंगा और ये हमारे सबटाइटल को जनरेट कर लेगा, प्लस हमारी वीडियो के ऊपर ऑटोमेटिकली हाईलाइट भी डाल देगा। और इसके अंदर तुम अपने तरीके से कस्टमाइज भी कर सकते हो। जैसे कि मुझे ये वाला टेक्स्ट अच्छा लग रहा है तो मैं इसे कस्टमाइज कर दूंगा। तो मुझे इंपैक्ट पॉप वाला एनिमेशन अच्छा लग रहा है तो इसलिए मैं इसे दे देता हूँ एंड ये काफी अच्छा लग रहा है। और मैं अपने टेक्स्ट के ऊपर थोड़ी सी शेडो भी दे दूंगा ताकि मेरा टेक्स्ट थोड़ा अच्छा लगे। अब मैं इस वीडियो को सिंपली यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा। डाउनलोड करने के बाद अब हमें जाना है अपने एडिटिंग वाले सॉफ्टवेयर में और सबसे पहले हमें अपनी इंस्टाग्राम की वीडियोस को यहाँ पे लेके आना है और इनकी वॉल्यूम को कर देना है बिल्कुल म्यूट। उसके बाद हमें लेयर्स वाले सेक्शन में जाकर उस वीडियो को लाना है जो हमने वीडियो से बनाया था, यानी कि वो सबटाइटल वाला वीडियो। अब इस वीडियो को हमें ऊपर से क्रॉप कर देना है जहां पे हमें इसका लोगो दिख रहा है और सिंपली क्रोमा की पे जाके इसका बैकग्राउंड मिटा देना है। एंड तुम देख सकते हो कि मेरा बैकग्राउंड हट चुका है एंड मेरे सबटाइटल सामने आ चुके हैं और इसे अच्छे से मैं अब एडजस्ट कर लूंगा एंड मेरा वीडियो बनकर तैयार हो जाएगा।
ये था पहला स्टेप सबटाइटल डालने का। लेकिन दूसरा स्टेप भी है। दूसरे वाले तरीके में तुम्हें सबसे पहले अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में वीडियो को बनाना है और उसके बाद vid.io में जाकर अपनी वीडियो को डाल देना है और वहां पे सबटाइटल जनरेट करने हैं। उसके बाद तुम्हें इस वीडियो को वापस से एडिटिंग सॉफ्टवेयर में लाना है एंड थोड़ा सा जूम इन कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो के ऊपर vid.io का लोगो दिख रहा है और इसको जूम इन कर लूंगा एंड जूम इन करने के बाद मेरा vid.io का जो लोगो है वो हट जाएगा एंड मेरा वीडियो बनके तैयार हो जाएगा।
बचपन में हम सब ने यह चीजें की हैं। नंबर 1, बचपन में हम अपनी खुद की भाषा बनाने का प्रयास करते थे, जिसमें हजारों नए शब्द शामिल होते थे और फिर हम उसे गर्व से बोलते थे और बड़े दिनों तक सब हमें समझते रहते थे। नंबर 2, बचपन में हम दिन भर अपने ख्यालात में खोए रहते थे और कभी-कभी हम अपनी अद्भुत इमेजिनेशन का हैरान करने वाले किस्से बना लेते थे, जैसे कि हमारे पास एक आभूषण चोर या खोजने वाले खजाने के सीरियस मिशन का पूरा प्लान होता था। नंबर 3, बचपन में हम कभी-कभी अपनी खुद की दुनिया बना लेते थे, जैसे कि खाने की चीज़ों को अजीब-अजीब नाम देना और फिर उनसे बनाई गई कहानियों को दोस्तों के साथ साझा करना। था कुछ खास नहीं, बस अपनी मस्ती में रहते थे।